जय हिन दोस्तों 10 रुपे के पहनी स्टॉक के बार में स्टॉडी करेंगे और स्टॉक का नाम है साउथ इंडियन बैंक लिमिटेड शुरुवायत करने के पहले एक अपडेट आपके दाद शेयर करूंगा और वो है यह सबसे पहली बार जब स्टॉक के उपर हमने स्टॉडी की थी है आप देख सकते हैं 9 February 2021 को स्टॉडी की थी वीडियो नंबर साथ आप चैनल पर आकर देख सकते हैं तब श्टॉक का बाह था आट रुपे जी हां तब श्टॉक का बाह था लगबग आट रुपे और आच स्टॉक का बाह हो चुका है अल्मुस्स दस रुपे के पा कोटली नंबर्स हमारे सामने हैं एंड फाइनसिंग प्रॉफिट को हम चेक करेंगे जो जून 2020 में था नेगेटिव 175 क्रोड फिर थोड़ा से इंप्रॉव्मेंट हुआ नेगेटिव 152 क्रोड सप्टेमर में फिर नेगेटिविटी और बड़ी अल्मोस्ट डबल से जाद हो माइनस 392 क्रोड यहां पर फिर से थोड़ी से अरॉंड बीस का बारा तेरा करोड की रिकवरी माइनस 379 क्रोड प्रॉफिट विफो टैक्स 110 क्रोड था जून में पॉजिटिव फिर गिरावाट आई 87 क्रोड फिर और गिरावाट आई इनफाक्ट नंबर नेगेटिव हो ग नेगेटिव नंबर था पॉजिटिव होके सिर्फ 6.79 पर आ गया सिर्फ कहना गलत होगा बट वैरेस बहुत बड़ी रिकवरी देखने मिली है और नंबर फाइनली पॉजिटिव हो गया है अर्निंग्स पर शेर 0.45 जून में 0.36 गिरावट फिर नंबर हुआ नेगेटिव और यहां पर नंबर पॉजिटिव भी हुआ और साथ में रिकवरी भी देखने मिली 0.03 भी सो प्रॉफिट भी फो टैक्स नेट प्रॉफिट और उर्निंग्स पर शेर यहां पर क्या दिखने मिल रहा है कि नंबर नेगेटिव ज़रू थे डिसम्बर 2020 में बट मार्च 2021 में नंबर जो है फाइनली पॉजिटिव हो चुके है और यह पॉजिटिव सायने इस स्टॉक के लिए बैलेंशीट में जाएंगे बॉर्विंग्स कितनी है 89,927 क्रोड की मार्केट का आप सोचोगे सिवे 257 क्रोड का है और बॉर्विंग्स अराउं 89,927 क्रोड तो इसमें हो होती है तो उस तरह से यहां पर बॉर्विंग्स इस तरह से देखने मिलती है और यह जो हम नंबर चेक करें फिर बता दूबर मार्श 2020 के विकॉस 2021 के नंबर यहां पर अप्डेट नहीं हुए है और एसेट कितने बैंक के पास अब देखे बॉर्विंग से भी जाता के एसेट से डाइस 97,000 क्रोड के एसेट से साथ इंडियन बैंक के पास शेरोलिंग पैटन मार्श 2021 के अपडेट के साब से विदेशी संस्थागत निवेशक 7.27 गरिलू संस्थागत निवेशक 18 आप जो हाइलाइट है आप वह मैं आपको दिखा दो डिसमबर 2020 में क्या था विदेशी निवेशकों के पास ज्यादा था फिरो कम हो गया घरिलू संस्थागों के पास कम था ज्यादा हो गया आप देख लिए कितना बड़ा टर्न राउंड है अरौंड साड़े चार के आस बिल रहा है अब चाट पैटन से जाएंगे और यह पिछले कुछ एक साल के लगबक का चार्ट किस तरह से चाइट पैटन को फालू कर रहा देख लेजे है यहां पर लगा दिया एक कर्व इसको मैं सेट कर देता हूं यहां पर स्टॉपने लगा दिया कर्व और आगे चैनल में देख लिए एक ही चैनल में दीरे दीरे करके नीचे आया और फिर जो है उपर की तरफ निकला ऊपर जाने के बाद क्या किया स्टॉपने यहां पर कुछ इस तरह से काम किया यह हाई पॉइंट के साथ में लोग पाइंट जोड देता हूं यहां पर यह सारे लोग चैनल में क्ाम कर रहे है जी हां लायन को थोड़ा एक्सेंड लिए काम कर रहा है था एव्प जो होलेDas स्टॉप स्टॉपर कर ने की कोशिश कर रहा था बट और प्रीछिशE कर रहा था तोसी लायन निदाली 20पाइट यह को आस्पास काम कर रहा है बात करें रेजिस्टेंश की तो उपर की तरफ स्टॉप ने एक स्ट्रॉंग रेजिस्टेंश बना लिया है कौन सा है वह यह 11.85 देख लिए 85 यहां पर 11.85 चौदा में और यहां पर 21 इसमाई 11.8 11.8 11.85 इंपोर्ण रेजिस्टेंस बना लिया है और इस लैंड को में कर देता हूं क्लर ग्रीन क्योंकि यह प्रेजेंट लेज्ट के ऊपर है सो नेक्स्ट तेजी कब बनेगी जब 11.9 को क्रॉस करेगा 11.85 को जब क्रॉस करेगा ना मैं आपको एक्जाक टार्गेड बता दू जो चार्ट पैटन को देखके मेरे समझ में आया है वह मैं आपको एक्जाक बताऊंगा और वह यह जिस रेंज में स्टॉक जा सकता है या जहां पर स्टॉक नेक्स्ट रेजिस्टेंस फेस करता कर सक 13.6 उसके बाद है 15.15 यह चार्ट पैटन के माध्यम चे लिए लेवल देखने मिल रहा है एक्जाक्ट के साथ मैं आपको बता रहा हूं 13.6 15.15 जयान रखेगा आपकी पोजिशन है तो एंड जैसा कि महमेशा करते हैं कितने पैसे इंवेस्ट करने होते हैं पैसे करने होते ह है तो हमें कोई फरक नहीं पड़ना चाहिए वैसे तो साउथ इंडेंद ना कितनी वजबूत फंडामेंटल स्ट्रॉंग कंपनी ऐसा हो नहीं सकता बड़ किसी कारण कुछ हो जाए क्योंकि मार्केट को हम कंट्रोल नहीं करते हैं जैसा हम सोचते हैं मार्केट हमेशा हमको के साथ आपका इन्वेस्ट क्या हो पैसा चुकि है बहुत ज्यदा वलेटाल होते हैं उपर के तरफ नीचे की दरफ अगर आपका इन्वेस्ट किया हो पैसा दुगना हो जाता है अगर आपने 500 श्रुपे श्काल ऑर हो एक खज़ार रुपे हो गयें तो आपको करना क्या है आपकी जो capital है जी हां आपकी जो capital है मतलब 500 रुपीज आपने invest किये है वो 500 रुपीज आपको withdraw करने है जी हां 500 रुपीज आपको withdraw करने है ओके इससे होगा यह आपका risk exposure stock में 0 हो गया आगे जाके company शून्य हो जाए बंद हो जाए डिलिस्ट हो जाए आपको कोई फरक नहीं प impactful owner हो वो shares आपके DMAT account में credited होंगे ओके यह concept होता है penny stocks में trade करने का क्योंकि उसमें risk बहुत ज्यादा होता है बहुत ज्यादा लिंक दिया है उसपे क्लिक करके आप जुड़ सकते हो तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जै हिंद वंदे मातरम